हेलो फ्रेंड्स गुड मॉनिंग हैपी नौरातरी एंड जैमाता दी तो फ्रेंड्स अभी सुबह के साढ़े चार बज रहे हैं और मैं आ गई हूं किचन में वैसे तो मैं रात में ही किचन की क्लेनिंग करके सोती हूं लेकिन सुबह उठने पे थोड़ा बहुत चोटे- करता है तो अभी स्लेप साफ करने के बाद मिक्सर वगण साफ करने के बाद फिर मैं नीचे अब सुरू करूंगी जाडू लगाने के लिए और जाडू कुछा करके और आज नौरातर का पहला दिन है तो मैंने सोचा कि माता जी की पूजा सुरू करने से पहले मैं घर की जाडू मैंने 4 लगा लिया है जाडू लगाने के बाद फिर अब ही मैं चल रहयूं यहा पर पोचा लगाने के लिए और अच्छे से चारू तरव अंदर वाहर पूरा साब सूप करके फिर मैं बच्चों के लिए डिप फास्ट की तयारी करूंगी वैसे तो अगर ब्रत न नहाओंगी क्योंकि बच्चों को अगर मैं नहाने लग गई तो फिर उसके बाद होगा कि पूजा पाठ कर लूँ तो पूजा पाठ करने में ही एक्वेंटी का समय चला जाता है और नहाने के बाद अगर आप पूजा पाठ ना कीजिए तो फिर जैसे मन आधा लाधा किचन म लगा रहता है तो इसी वज़े से मैंने जो है सोचा कि ब्रिक फास्ट बना देती हूं बच्चे जो है क्योंकि बच्चों का भी फास्ट है और उनको जाना है कोचिंग तो अगर मैं नहाने लग गई तो फिर काफी लेट हो जाएगा उन लोगों को तो इसी वज़े से मैंन cards करना है , आज बत है माता-जी का और मैं 9 दिन का बत रक democrat रखी थी 5 साल तक मैं 9 दिन का बत रकी थी लेकिन इसके बाद उद्यापन कर दी और फिर जो है मैं सोच रही हूँ रखने के लिए लेकिन देखते हैं कब से शुरू कर पाते हैं कोई अपने मन से कुछ नहीं करता है जब माताजी की कृपा होगी जब उनको लगेगा कि हाँ मेरी पूजा पाठ है इसे करना चाहिए या नौ दिन का बरत कब रखना चाहिए तो उसी हिसाब से माहौल बना देती है वो समय वैसा बना देती है तो फिर जो है इनसान काम शुरू कर देता है तो ऐसा ही मेरे साथ भी कुछ है अगर उनकी कृपा मुझे बनी रहेगी या बनेगी कभी उनको लगेगा तो मैं फिर से 9 दिन का बरत शुरू करूँगी और मुझे बहुत अच्छा लगता है जैसे पूजा पाट करना ब्रद बगर रखना किसी भी तरह का मैं अपनी कोशिश में हर तरस मतलब बहुत कोशिश करती है जितना कर पाती है उतना करती भी हूँ तो चलिए हमारा जहाड़ू कोचा हो चुका है और मैं चल रही हूँ ब्रिकफास्ट की तैयारी करने के लिए यहाँ पर सब्जियों बगरा कटपिट करोंगी और आप लोग ब्लॉग में बने रहिएगा अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज वीडियो को फुल वाज कर लिया करिये और लाइक भी कर दिया करिये कमेंट भी कर दिया करिये तो चलिए अभी यहाँ पर मैं सब्जियों को कटपिट करती हूँ फिर मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर में अभी मैं यहीं कीचन में ही बैठ कर सारी सभजियों को कर रही हूँ और मुझे नीचे बैठ कर काम करना बहुत अच्छा लगता है मatant जैसे फर्स ठंडी ठंडी हिं लगती हा है जाए और यह तो घर्मी है मालीजिये फाराम से सब क्हाम होता है तो मैं नीचे बेट कर सारा काम करती हूं और इसके बाद जो है और मैं साब सफाई भी मतलब फर्स हमारी बहुत साब सुतरा रहती है एक मतलब धूर कड़ आपको नहीं मिलेगा तो आप चाहे जैसे आपको उठ बैठ सकते हैं तो चलिए यहां पर जो है मैं फटा फट जो है मैंने हरी सब्जियों को तो काट लिया है अब थोड़ा बट गरके आपर देखी जो है आलू मैंने फ्राइ कर दिया है थोड़ा सा इसमें मोंग फली भी डाल दिया है और थोड़ा ही बनाई हूँ बच्चों के लिए और जैसे आलु के साद भी यह तोड़ा सा जूस है और आलू है खा लेंगे खाने के बाद जाए कि अब यहां पर लग गई हूं कि चन की साफ सफ़ाई करने के बाद पूजा के भी मैंने तयारी कर लिए और देख़िए अभी मैं नहा के आ चुकी हूं और मैंने अपने बालों को जुड़ा बना लिया है तो यहां पर मैं कर रही हूं पूजा इस तरह से मैंने मंदिर को मेरे भीगे हुए थे तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा बाल खूल कर जो है सुखवा लेती हूँ और जब खूल का सूख जाएगा तब जाके मैं जूड़ा बनाऊंगी क्योंकि खूले बाल मुझे अच्छे नहीं लगते हैं लेकिन डर ये लगता है कि कहीं खाने में कोई मेरे कपड़ों के कफ़र रखे हुए हैं वेलकम बैक टो माई न्यू ब्लॉग और कैसे हैं आप सब आई हो कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी लोगों को नौरात्री की धेर सारी सुख काम लाएं तो चलिए भी हमारी बूजा पाठ हो चुकी है और मैं चल र तो अभी मैं आचे के मोचीन में अब बनाने जा रही हुँ, अब यह लिए चाय और है जो मैं जो है मौनी में ही जाय लिए उक मीवार बना की आपाटी हो चाय मैं जब उटती हो फो को सबसे पहले गु गुनोरा पानी डो गलास और दो कप चाय बनाती हूँ बच्चों के लिए चाई नहीं पीते और उनके लिए मैंने जूस्ट बना दिया था तो वही सब मतलब उखाकी कर चले गाए हैं और मैं चल रही हैं यहां पर बनाने के लिए मतलब चार अपने दिये अब लाए अब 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 आप आपके अब आपके जाए हैं तो यहां पर चाय हमारी वाइल हो रही है और मैं अभी डाल देती हूं अद्रक और जो है अब गर्मी कसमें आ गया है तो थोड़ी यह द्रक डालाए है क्योंकि गर्मी में अद्रक नुफसान करती है लेकिन यह है कि सुबह थोड़ा सा जादा कर देती हूं और श्राम को कम डालती हूं और सुबह साम दो ही समय चाय ही बनती है आचकल गर्मियों में और कभी तो साम को नहीं बनाती हूं जैसे तर्बू जो अगर रतरफल कोई यहां तर्फ़े दो तीन बार हो जाती है तो चाय में बहुत जो है एकड़ा दम आच़े से पकाती हूं उसके बार निकालती हूं और फिर प्रणाही में थोड़ी सी यालू बची थी तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा गरम तर के मैं भी नासता कर लेती हूं और यहां पर पुर्शाद रखी थी तो मैंने पुर्शाद था खालू और जैसे मैंने मुह में डाला वैसे एक दाना मिस्री गर गई नीचे और मैं वही खोजने लगी क्योंकि डरीर अंगरा था कहीं पैरना पड़ जाए तो फिर जब नहीं मिली तो मैंने सोचा कि छोड़ देते हैं करूंगी उसके बाद फिर थोड़ा सा रेष्ट करूंगी और मतलब कि आज पर जैसे हम लोग जब छोटे छोटे थे तो इतना बड़ा दिन होता था कि दिन बीटता ही नहीं था मतलब दो पार का समय बीटता ही नहीं था और अब जो है सुबस आप चाहे जितनी जल्दी उ यह जब आज समय कम होने लगा क्योंकि आधा समय ले लेता है और मुझे तो जो है कुछ ज्यादा ही टाइम लग जाता है क्योंकि वीडियो बनाओ उसको एडिट करो उसको अपलोड करो फिर सेट करो यह सब में तो चलिए फ्रेंट्स आज हमारी जो है सुबह से लेकर दोत समझाई से तु लाइक कर देना चलिए लिलते हैं मुश्कों आभे सब तक ले बाए बाटे